आप देख रहे हैं India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म, आपके साथ मैं रचना बंसल। दिल्ली के जंतर मंतर पर हमारे पहलवान डटे हुए हैं। देश का मान बढ़ाने वाले, देश का जो सर है वो गर्व से ऊंचा करने वाले पहलवान जंतर मंतर पर पंद्रहवें दिन भी डटे हुए हैं और उनके जरिए कहा यह जा रहा है कि जब तक बृजभूषण की गिरफ्तारी नहीं हो जाती तब तक हम यहाँ से हटने वाले हैं नहीं। इस दौरान सोशल मीडिया पर आप अलग-अलग तरह के कमेंट्स देखेंगे, टिप्पणियां देखेंगे, अलग-अलग तरह के मीम्स देखेंगे जिसमें सवाल उठाए जा रहे हैं धरना प्रदर्शन के बारे में ध्यान ना देने को लेकर, यानी कि जो जिम्मेदार लोग हैं वो सुनवाई नहीं कर रहे। देश का नाम ऊंचा करने वाले पहलवानों को, खिलाड़ियों को वहां पर पंद्रह दिन से रात दिन एक करने पड़ रहे हैं और ये आंदोलन न जाने कितना लंबा अभी खिंचेगा, क्योंकि आज किसानों का पहुंचना वहां पर जारी है। बड़े चेहरे वहां पर पहुंचे, किसान भारी संख्या में पहुंचे। इसमें उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब और देश के अलग-अलग हिस्सों से यहाँ किसान पहुंचे, खाप पंचायतों के लीडर्स पहुंचे और दिल्ली पुलिस ने इसको लेकर खास इंतजाम किए हुए थे। दिल्ली के अलग-अलग बॉर्डर्स पर एक्स्ट्रा फोर्स की तैनाती थी, सीआरपीएफ के जवान थे, आरएएफ के जवान थे और किसी भी तरह की स्थिति से निपटने के लिए महिला पुलिसकर्मियों की भी तैनाती की गई थी। बात इतनी है कि पंद्रह दिन से यहाँ धरना प्रदर्शन पर पहलवान बैठे हुए हैं। इस दौरान जो एफआईआर दर्ज कराई गई है महिला पहल, पहलवानों के जरिए, उसमें कई गंभीर बातें हैं और ये बताया गया है कि कैसे उनका यौन शोषण हुआ, कैसे डब्ल्यूएफआई के ऑफिस तक पर वो यौन उत्पीड़न का जिक्र कर रही हैं एफआईआर में और वो बता रही हैं कि सांस चेक करने के बहाने से कभी सीने पर कभी पेट पर छुआ जाता था, हाथ लगाया जाता था और कसकर बहुत देर तक गले लगाया जाता था और इन सब बातों से महिला पहलवान जो थी वो अनकंफर्टेबल होती रही और ये ये लंबे वक्त तक चलता रहा, खिंचता रहा। अब जब महिला पहलवानों ने हिम्मत दिखाई है, जैसा कि महिला पहलवान दावा कर रही हैं कि हमने अब हिम्मत की है आवाज उठाने की और अब आगे आने वाली पीढ़ियों के साथ ये ना हो, आगे आने वाले नए खिलाड़ियों के साथ ये ना हो, इसीलिए हम चाहते हैं कि बृजभूषण सिंह के खिलाफ कार्रवाई हो। एफआईआर दर्ज हो गई है, गंभीर आरोप एफआईआर में है, उसके बावजूद बृजभूषण सिंह के खिलाफ अभी तक एक्शन हुआ नहीं है। ये थोड़ा हैरानी इसलिए भी पैदा करता है क्योंकि दिल्ली पुलिस कह रही है हम सघनता से जांच को आगे बढ़ा रहे हैं और जांच के आधार पर ही आगे एक्शन होगा। महिला पहलवानों के आरोप गंभीर हैं। मैं ये कहती हूँ बहुत न्यूट्रल होकर, हो सकता है आरोपों में काफी हद तक सच्चाई हो या फिर ये भी हो सकता है कि आरोपों में उस तरह से सच्चाई ना हो जैसा कि हमारे सामने रखा जा रहा है, लेकिन जरूरत इस बात की है, क्योंकि ये तस्वीरें सिर्फ देश नहीं दुनिया देख रही है, जरूरत इस बात की है कि पहलवानों के इस धरने को शांत किया जाए, पहलवानों से बात की जाए, जिसका इंतजार सिर्फ पहलवान नहीं बल्कि हम भी कर रहे हैं। जो संबंधित लोग हैं वो वहां पर पहुंचे और पक्का आश्वासन दिया जाए कि बृजभूषण के खिलाफ जांच भी होगी और जांच में अगर दोष साबित होते हैं तो कार्रवाई भी होगी। आज जो तस्वीर है वो बाकी दिन से जुदा है क्योंकि हुजूम देश भर से उठ रहा है और पहलवानों के समर्थन में लोग यहाँ पर इकट्ठा हो रहे हैं। बजरंग पुनिया जो कि इस पूरे धरना प्रदर्शन में आ, कह सकते हैं कि लीड कर रहे हैं, उन्होंने आज शाम सात बजे कैंडल मार्च निकालने का भी यहाँ पर एक तरीके से अपील की है, ट्विटर के जरिए पोस्ट किया है और कहा है देश भर में जो लोग हमारे समर्थन में हैं वो कैंडल मार्च निकालें। हालांकि पहलवान ये भी कह रहे हैं कि शांतिपूर्ण तरीके से हम अपनी आवाज सरकार तक पहुंचाएंगे। नाराजगी है, नाराजगी बढ़ रही है, मेडल्स और पुरस्कार तक लौटाने की बात ये पहलवान कर चुके हैं। इंतजार हमें भी है, इन्हें मनाया जाए, इनकी मांगे उन पर ध्यान दिया जाए। मैं ये नहीं कहूंगी मांगे पूरी हो जाएं, मांग पर ध्यान जरूर दिया जाए और कम से कम सेटिस्फैक्ट्री आंसर या तो दिल्ली पुलिस या फिर जो संबंधित जिम्मेदार नेता हैं, लोग हैं विभाग के, वो पहलवानों से बात करें और ये धरना खत्म होना चाहिए, क्योंकि ये देश की छवि के लिए बेहतर नहीं है।